जाहें त्रेंट्स मित्रों इस वीडियो में हम लोग UPSC CSAT 2021 के मैत का क्वेश्चन सुल्व करेंगे तो आए शुरू करते हैं वीडियो को देखें मित्रों यह क्वेश्चन है क्या करता है क्वेश्चन क्या करता है क्वेश्चन मित्रों तीन शुननेतर अंकों के उपयोग से बीना अंकों की पुर्णा व्रित्ती के प्राप्त सभी तीन अंकों की संख्याओं पर विचार कीजिए जो तीन का गुणज है Let S be their sum मान लिजिये S इन संख्याओं का योगफल है Which of the following is are correct निमलिखित में से कौन सही है First statement S is always divisible by 74 S हमेशा चुहतर से भाज है Statement second S is always divisible by 9 S हमेशा नौ से भाज है Select the correct answer using the code even below नीचे दिये गए code का उप्योग करके सही उत्तर का चैन कीजिए Option A, one only Option B, two only Option C, both one and two Option D, neither one nor two देखें मित्रों, कैसे इस question को हम लोग solve करेंगे मित्रों, one to nine जितने digits हैं One to nine One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine One, two, nine जितने digits हैं इसमें से हम लोग तीन अलग अलग digit का चुनाव करेंगे मित्रों वो ऐसे digit का चुनाव करेंगे जिसका उप्योग करके हम लोग तीन अंकों की जो संख्या बनाएं वो संख्या तीन का गुणज हो जैसे मान लिजिए हम लोग one, two, three चुनते हैं तो क्या संख्या बनेगा? कौन सा संख्या बनेगा मित्रों? एक सो तेज़ 123 बनेगा 123 मित्रों 3 का multiple है इसी तरीके से मान लिजिए हम लोग चुनते हैं 234 तो 234 से जो संख्या बनेगा वो आपका बनेगा 234 234 यह भी आपका 3 का गुणज है 369 अगर हम लोग लेते हैं तो बन जाएगा 379 369 यह संख्या भी 3 का गुणज है मित्रों 789 अगर हम लोग चुनते हैं तो बन जाएगा कौन सा संख्या बनेगा? 789 यह संख्या भी मित्रों 3 का गुणज है तो 1 to 9 जितने डिजिट्स हैं मित्रों इसमें से हम लोग 3 डिजिट्स का चुनाव करेंगे कितने 3 डिजिट्स का चुनाव करेंगे वो ऐसा डिजिट्स का चुनाव करेंगे जिसके उपयोग करेंगे कि हम तीन अंकों की जो संख्या बनाएं, वह संख्या तीन का गुणज हो, तो देखिए मित्रों, हम लोग 1, 2, 3 का चैन करके, 1, 2, 3 ले करके, जितना तीन अंकों की संख्या बन सकता है, उसको बनाते हैं, तो पहला 123 हो गया, 123 हमारा थीन का गुणज है, पहला 123, दूसरा क्या बन जाएगा मित्रों, 132, 132, अगला संख्या बन जाएगा आपका 213, अगला बन जाएगा आपका 231, अगला बन जाएगा आपका 312, नेक्स्ट बन जाएगा आपका 321 देखिए 1, 2, 3 का उप्योग करके आप 3 अंकों की कितनी संख्याएं बना सकते हैं मित्रों अब हम लोग क्या करेंगे इन सभी संख्याओं को जोड़ देंगे 3, 2, 5, 3, 8, 1, 9, 2, 11, 1, 12, 2 3, 1, 4, 3, 7, 1, 8, 3, 11, 11, 12, 13 4, 3, 7, 2, 9, 2, 11, 12, 11, 12, 11, 12, 12 इन सभी संख्याओं का योगफल मित्रों 1332 प्राप्त हुआ अब हम लोग क्या करेंगे इस योगफल में 24 से डिवाइड करेंगे एक बार में जाएगा 13 में से 4 गया, 9, 12 में से 7 गया, 5, 2 आया, 8 आठ बार में कर जाएगा मित्रों, 2, 9, 5 तो देखिए मित्रों, 1332, 1332, 74 से भाज्ये मित्रों तो पहला स्टेटमेंट हम लोग का सही है अब हम लोग दूसरा स्टेटमेंट को चेक करते हैं कि 1332, 9 से कटेगा या नहीं कटेगा एक बार में जाएगा, 4, 3, फिर 4 बार, 5 बने जाएगा 4, 5, 9, 4, 36, 136, 7, कट गया, 2 उतारेंगे, 9, 8, 72 यानि कि 9 से 1332 कट जा रहा है मित्रों तो दूसरा स्टेटमेंट भी हमारा सही हो जा रहा है तो इस प्रश्न का आंसर क्या हो जाएगा मित्रों दोनों स्टेटमेंट सही है, बोथ स्टेटमेंट्स आर करेक्ट तो इसका आंसर हो जाएगा option C, both 1 and 2 मित्रों 1, 2, 3 के जगा पर आप 2, 3, 4 लेकर के भी बना सकते हैं 3, 6, 9 को भी लेकर के बना सकते हैं 7, 8, 9 को लेकर के भी बना सकते हैं यानि कि यह जो digits दिया गया है, 1, 2, 9 जितने digits हैं इसमें से कोई 3 digits का चुनाव करके आप इस प्रशन को हल कर सकते हैं इसमें ध्यान क्या देना है कि ऐसे digits को हम लोग चुनेंगे जिसका उप्रयोग करके 3 अंकों की जो संख्या हम लोग बना रहे हैं वह संख्या 3 का गुणजो, बस यही ध्यान देना है मित्रों, इस प्रशन को x, y, z मान करके भी हम लोग स्वल्व कर सकते हैं आए x, y, z मान करके स्वल्व करते हैं इसको देखें मित्रों मान लेते हैं कि एक डिजिट हमारा x है एक डिजिट y है, एक डिजिट z है, तीनों डिजिट मित्रों डिफरेंट है और कोई भी 0 नहीं है, कोई भी 0 नहीं है तो x, y, z का उप्यों करके मित्रों जितना त्रिजिट का नंबर्स बन सकता है उसको हम लोग बना लेंगे तो x, y, z से पहला बनेगा मित्रों आपका x, y, z दूसरा बन जाएगा आपका x, z, y तीसरा बन जाएगा आपका y, x, z चौथा बन जाएगा y, z, x अगला बन जाएगा मित्रों आपका z, x, y next बन जाएगा मित्रों, z, y, x देखे, ये तिनी संख्याएँ ये जो x, y, z है इसका उप्योग करके हम लोग बना सकते हैं मित्रों तो ये जितनी संख्याँ हैं, ये सभी तीन अंकों का है, और ये सभी क्या है तीन का मल्टिपल्स है जितनी संख्याँ हैं, वो सभी संख्याँ हैं तीन का मल्टिपल्स हैं मित्रों देखे मित्रों, अगर कोई संख्या तीन का मल्टिपल्स है तो उसके सभी डिजिट्स को अगर हम लोग जोरें तो वो भी 3 का multiple होगा यानि कि x plus y plus z यह भी 3 का multiple होगा चुकि x, y, z 3 का multiple है इसलिए x plus y plus z भी 3 का multiple होगा देखे मित्रों, अब यह सारा जो हमारा numbers है इन सभी number का जो expanded form है उसको लिख देंगे देखे, x, y, z का expanded form क्या होगा मित्रों यह होगा आपका 100x plus 10y plus z x, z, y का हो जागा आपका 100x plus 10z plus y y, x, z का हो जागा आपका 100y plus 10x plus z y, z, x का हो जागा आपका 100y plus 10z plus x z, x, y का हो जागा, 100z plus 10x plus y z, y, x का हो जागा मित्रों 100z plus 10y plus x अब इन समों को मित्रों हम लोग add कर देंगे देखे, 100x, 100x को add करेंगे, तो 200x हो गया मित्रों और यहाँ 10x है, यह 10x, 20x हो गया, यानि कि 220x और इधर जो है, आपका 2x है तो यह हो जागा, 222x कितना हो जागा मित्रों? 222x, 222x इसी तरीके से, y को हम लोग जोरेंगे मित्रों तो हम लोग को प्राप्थ होगा 222y, 222y इसी तरीके से, हम लोग z को जोरेंगे z वाले को, तो कितना प्राप्थ होगा मित्रों? प्राप्ट होगा 222 222 Z अब क्या करेंगे हम लोग मित्रों कि इन सबों में से 222 को common निकाल लेंगे क्या बचेगा इधर X प्लस Y प्लस Z अब हम लोग क्या करेंगे पहला statement को check करेंगे 222 में 74 से भाग देंगे 222 भागा 74 तीन बार में कर जागा मित्रों तो ये संख्या 74 से भाज्य हो गया तो पहला statement हम लोग का सही हो गया अब हम लोग 9 से भाग देंगे देखें मित्रों 9 से जब इसमें भाग देंगे ये पूरी संख्या में तो कर जागा मित्रों कैसे? x प्लस y प्लस z जो है आपका वो तीन का गुनज है और यह भी तीन का गुनज है तो 9 से विभाजी सो जाएगा मित्रों यानि कि यह पूरी संख्या 9 से भाज है तो दूसरा statement भी हमारा सही हो गया तो इसका अंसर क्या हो जाएगा मित्रों बोथ statements are correct यानि कि option C बोथ 1 and 2 Thank you